नमस्कार दोस्तों आप सभी को पता हैं आप प्रत्वी पर रहते हो और सभी अपने अपने घर में रहते हैं लेकिन क्या आपको पता हैं प्रत्वी का भी अपना एक घर है और जिस तरह आप अपना काम करते हो ठीक उसी प्रकार प्रत्वी भी अपना काम करती हैं और जिस तर ग्रहों और सोर मंदल से जुड़े कुछ रोचकत्य जानते हैं सोर मंदल में 8 ग्रह हैं बूद, शुक्र, प्रत्वी, मंगल, ब्रहस, पती, शनी, अरून और वरून सोर मंदल में 9 ग्रह प्लूटो था लेकिन वेगयनिकों ने प्लूटो को ग्रह की शेनी से हटा दिया क्योंकि ये बहुत छोटा था ग्रहों के उपग्रह भी होते हैं जो अपने ग्रहों की परिक्मा करते हैं सुर्य हमारी गेलेक्सी मिलकी वे से लगबक 30,000 प्रकास वर्स की दूरी पर इस्ती थे सुर्य मिलकी वे के 4 और 500 किलोमेटर प्रती शेकेंड की गती से परिक्मा कर रहा है मिलकी वे के 4 और गुमने में लगा वक्ते 25 करोड वर्स हैं जिसे ब्रह्मान कहते हैं सुर्य अपने आक्षपर पूरफ से पस्चिम के और गुमता है हमारा सोर मंडल करीब 4.6 बिलियन वर्ष पहले अस्तित्व में आया है सुर्य हमारी प्रत्वी से 13 लाग गुना बड़ा है ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह ब्रहसपति और सबसे चोटा ग्रह बूध है सुर्य का व्यास 13 लाग बाणू 1000 किलोमेटर है और ये प्रत्वी के व्यास से 110 गुना ज्यादा है बुद्ध, शुक्र, शनी, ब्रहसपति और मंगल इन पांचों ग्रहों को खूली आंकों से देखा जा सकता है और इसके उपर मैंने एक वीडियो भी बनाया है आप आई बटेन पे क्लिक करके इसे देख सकते है शुक्र, सुर्मंडल का सबसे गर्म ग्रह है सुर्य में 21.5 फिजदी हाइडरोजन, 26.5 फिजदी हिलियम, 2.5 फिजदी अन्यतत्व होते है सुर्मंडल में सुर्य और खगोली पिंड एक दूसरे के गुरूतवा क्रुषन बल में बन्दे है सुर्य हमारे सुर्मंडल का सबसे बड़ा पिंड है सुर्मंडल में पिंडों को तीन श्रेणियों में बाटा गया है परमप्रागत ग्रव बोने ग्रव लगू सोरमंडली पिंड परमप्राग्रव में बूद शुक्र प्रत्वी मंगल ब्रस्पती सनी यूरेनस और वरून है बोने ग्रवों में प्लुटो, एरीज, सेरस, माके माके होमिया है लगो सोर मंडली, पिंड में धूम केतू, उपगरव और अन्य खगुली पिंड शामिल है सोर मंडल में बहुती छोटे छोटे अरवो पिंड है जिने हम धूम केतू या पुछल तारे करते हैं चंद्रमा 6 ग्रहों और 3 बोने ग्रहों की परिक्मा करता है तो दोस्तो ये थे सोर मंडल से जुड़े हुए कुछ रोचक फेक्ट्स फेक्ट्स अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक जय हिंद, जय भारत